हेलो दोस्तो आज हम बात करेंगे दुनिया के पांस सबसे चौंकाने वाले गड़ों के बारे में जिने देखकर आपको अपनी आँखों पर विश्वास नहीं होगा इन में से कई गड़े काफी खतरनाक हैं तो कई रहस्यों से भरे हुए हैं फिर भी लोग अपनी जान को दाँप पर लगा कर इनको देखने आते हैं बस आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को पूरा जरूर देखें साल 2007 में लोगों को कुछ अजीब आवाजे आने लगी लेकिन उन्हें ये नहीं पता चल पा रहा था कि आवाजें आका आसे रही थी जब कुछ दिन बाद सिटी के बीच में एक बड़ा सा गड़ा निकल कर आया तब जाकर लोग आखिर समझ पाए कि ये आवाज कहां से आ रही थी इतने बड़े गड़े के अचानक निकलाने के कारण इसमें गिरने से दो लोगों की मौत हो गई थी और हजारों लोगों के घर खाली करवा दिये गए थे क्योंकि उन्हें डर था कि कहीं ये गड़ा और न फैल जाए अब तक लोगों को पता नहीं चल पाया था और गहरा है ये गड़ा भामास के एक आईलेंड पर स्तित है इसके बारे में रिसर्च करने के बाद पता चला कि ये गड़ा यहां पर 15 अजाद साल से मौजूद है डाइवर्स का कहना है कि जब वो इसके अंदर जाते हैं तो उन्हें 30 मीटर तक सब कुछ साफ दिखाई देता है जिसकी वज़े इसका साफ पानी हो सकता है आपको यहां लोग हमेशा मस्ती करते हुए दिख जाएंगे लोग उन्चाई से इसके अंदर कूदने से भी नहीं डरते दोस्तो अगर आपको मौका मिले तो क्या आप इस जगह जाना चाहेंगे कुमेंट करके कुमेंट बॉक्स में जरूर बताएं बिम्मा सिंख होल ओमान में जब इस गड़े को खो जा गया तो लोग इसे देखकर चौंक गये क्योंकि इसके अंदर का पानी नीला और साफ था इसके बाद तो लोगों की भीड यहां रोज पहुँचने लगी कुछ लोग इस चमतकार को देखने आते थे तो वहीं कुछ युवा लड़के इसमें इंज्वाय करने आते थे इसे दुनिया का सबसे सुन्दर गड़ा भी कहा जाता है जिसकी वज़से इसमें तैरने के लिए दुनिया भर से लोग आते हैं सारी सारी नामा ये वेनिज्वायला का सबसे रह समय गड़ा है जो जंगलों के बीचों बीच बना हुआ है इस शांदार गड़े के अंदर अपना अलग बातावर्ण है जिसे आप दुनिया में कहीं और ढूंड नहीं सकते हैं इसके अंदर जंगल, जहरने और खतरनाक जानवर भी देखने को मिल जाएंगे वैसे तो लोग यहां पर जाना नहीं चाहते क्योंकि उनका कहना है कि इसके आसपास पहाड़ों पर इनसानों को जिन्दा खाने वाले लोग रहते हैं और इसके नजदीक वाली रोड सौ किलोमीटर से भी ज्यादा दूर है दोस्तों आपका क्या मानना है? क्या जंगलों में अभी भी ऐसे आदिवासी मौजूद हैं जो लोगों को जिन्दा खा जाते हैं? कमेंट करके हमें जरूर बताएं डोर टू हेल जब इस जगह को पास में रहने वाले लोगों ने खोजा तो इस जगह में आग नहीं लगी हुई थी लेकिन वेग्यानिकों ने यहां मौजूद मिथेन गैस को खतम करने के लिए इसमें आग लगा दी और फिर ये आग कभी बुझ नहीं पाई हर साल इसे 50,000 से ज्यादा लोग देखने आते हैं और उनी लोगों ने इस जगह का नाम नरक का दर्वाजा रख दिया है को सब्सक्राइब जरूर कर ले ये बिलकुल मुफ्त है